Hello students, so you are most welcome in today's video. Students, आज हम क्लास ट्वेल्थ की साइकोलॉजी चैप्टर नंबर थ्री जीवन की चुनौतियों का सामना, ये सेकंड पार्ट की वीडियो आज हम करने जा रहे हैं। तो इसका हमने एक पार्ट आप सबके लिए पहले बनाया है, तो आप उनको जरूर देखिए। अगर आपने नहीं देखा है तो, अगर आपने देखा है तो बहुत अच्छी बात है। ये आपकी सेकेंड पार्ट की वीडियो है, that's mean आज हम इसी का नेक्स्ट पार्ट जो सेकेंड पार्ट है आज मैं इसकी वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, सो स्टूडेंट्स, अगर आप साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं, that's mean class twelfth में अगर आपने साइकोलॉजी लिया है या मैं कहूँ मनोविज्ञान आप पढ़ रहे हैं, तो यह आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। चैप्टर नंबर थ्री के बेसिस पे मैंने एक तरह से इसे आप कह सकते हैं Manovigyan Notes अध्याय 3 के लिए है। और मैं आपको बता दूं ये किन स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सो, हो सकता है आप सर्च कर रहे हो मनोविज्ञान अध्याय 3 नोट्स हिंदी में या psychology notes in Hindi chapter 3, right. तो आपके लिए यह वीडियो बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है, class twelve psychology based on NCERT. तो ये कंप्लीटली मैंने एनसीईआरटी पे बेस्ड मैंने ये वीडियो बनाई है, तो डेफिनेटली आप सबके लिए बहुत हेल्पफुल है। अगर आप किसी अदर किसी एग्जाम के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो this video is important for all those students जो क्लास ट्वेल्थ के साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही है। साथ साथ अगर आप बीएड के स्टूडेंट्स हैं, राइट, या टीईटी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, टेट एग्जाम के लिए, UP TET के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, या बिहार टेट के लिए, या mp tet के लिए, हरियाणा टेट, यूके टेट, मतलब किसी भी बीएड के टेट एग्जाम के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज आप अगर upsc के एस्पिरेंट हैं तब भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कुल मिला के मैं ये कहना चाहूँ, वीडियो आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सेकेंड वीडियो है जीवन की चुनौतियों का सामना, जो चैप्टर नंबर थ्री है उसकी। और मैं आप सबसे क्षमा चाहूंगा स्टूडेंट, सॉरी कहूंगा बिकॉज ये वीडियो काफी डिले हुई है आने में, और उसका मेन और मेन रीजन रहा है कि मैं जो है आ, बाकी कामों में मेरी क्लासेस बहुत ज़्यादा हैं, तो मैं क्लासेस में थोड़ा सा बिजी हूँ, इसकी वजह से डिले हो गया। एक वीडियो को बनाने में स्टूडेंट्स अराउंड एट आवर्स लगता है। आपको बताऊं, इसका सारा सेटअप करने में आठ घंटे की मेहनत लगती है। कुछ वीडियो ऐसे होते हैं जिसमें सिक्स आवर्स में ही काम हो जाता है, कुछ में आठ घंटे से भी ज़्यादा टाइम लगता है। ठीक है, तो बहुत मेहनत करनी पड़ती है, राइट। तो इसकी वजह से टाइम लग जाता है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा आप सबको वीडियो में जल्दी जल्दी प्रोवाइड कर सकूं। ठीक है, आप सबसे एक रिक्वेस्ट रहेगी मेरी कि इस वीडियो को स्किप मत करना, अदरवाइज आपका सब कुछ मिस होगा। और ये वीडियो थोड़ी बड़ी बनेगी बिकॉज एक लंबे समय बाद वीडियो आ रही है, तो कम से कम मिनिमम टू मिनिमम ये फोर्टी मिनट्स प्लस की वीडियो होगी। ठीक है, तो आपको पता है मैं एक्सप्लेनेशन करता हूँ तो एग्जाम्पल निकालता हूँ तो उसमें टाइम लग जाता है। सो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिएगा ताकि मेरी जो मेहनत है वो आप सब तक पहुंचे और उसका एक सही रीज़न निकले। तो देख लेते हैं कि इस वीडियो के अंदर में हमें क्या-क्या मिलेगा पढ़ने के लिए। सो, सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, वीडियो का एजेंडा या गोल मैं अगर कहूं तो इस वीडियो का बेसिक गोल है, आप इस वीडियो के आखिरी तक अच्छे से समझ जाएंगे इस वीडियो को देखने के बाद कि दबाव की प्रकृति क्या है, और इसके साथ साथ दबाव मतलब स्ट्रेस, ठीक है, स्ट्रेस समझ सकते हैं कि आप साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स होने के नाते, मनोविज्ञान के विषय को पढ़ने के नाते आपको अच्छे से ये इस चीज़ की समझ होनी चाहिए कि अपने दबाव को, हमारे जो दिन प्रतिदिन के जीवन में दबाव तो अपने जीवन में आएगा ही, तो उसको हम किस तरह से हैंडल कर सके। जैसे अभी एग्जाम का टाइम आने वाला है तो आपको थोड़ा स्ट्रेस हो जाता है, तो उसको हम किस तरह से हैंडल कर सके, ये सारी चीज़ें आप सीख पाएंगे। ठीक है, यहाँ पर हैंस सैली का बेसिकली इनका इनकी थ्योरी को हम अच्छे से देखेंगे, जो कि father of modern stress research कहे जाते हैं, तो इनको हम स्टडी करेंगे। स्ट्रेस रिस्पॉन्स सिस्टम को भी हम देखेंगे कि स्ट्रेस का रिस्पॉन्स सिस्टम कैसा है, दबाव के जो उसके उस बेसिकली वो किस तरह से काम करता है, उसको दबाव की कंडीशन में किस तरह से हमारे बॉडी के अंदर चेंजेस होते हैं उसको हम देखेंगे, जो कि हार्मोन लेवल पे है उसको समझेंगे। दबाव का मूल्यांकन हम करेंगे, मतलब इसको हम बेसिकली अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे कि इस, इसको दबाव मतलब यहाँ पर स्ट्रेस को हम अच्छे से समझेंगे। अच्छा, इसके अंदर एक आपका नेक्स्ट पॉइंट आता है लजार्स। लेजार्स की थ्योरी के अंडर में हम लोग इनकी थ्योरी के अंडर में बेसिकली प्राथमिक मूल्यांकन, द्वितीयक मूल्यांकन उन्होंने हमें दिया है, हम उसको जानेंगे, right. So great, so students अभी आप जो है नेक्स्ट स्लाइड पे आ चुके हैं। यहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग बात आपको सबसे पहले मैं शेयर कर दूं। अक्सर हम लोग के जीवन में जब दबाव आता है तो दबाव को हम बेसिकली कैसा उसको लेते हैं, उसको हम आ, क्या समझते हैं, उसको अपना दोस्त समझते हैं या दुश्मन समझते हैं। उस चीज को मैं अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पर कुछ पिक्चराइजेशन किया हूँ आप सब के लिए। तो यहाँ मैं फ्रोंड सॉरी फ्रेंड और फो, दोस्त या दुश्मन के नाम से इसे आप समझ सकते हैं। जिस तरह से आप यहाँ पर देख रहे हैं, सबसे पहले आप इस कंडीशन को समझिए, इन दो पिक्चर्स को। जिस तरह से आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मैंने एक सर्किट, जो कि इनकम्प्लीट सर्किट है, सर्किट मतलब कंप्लीट नहीं है बेसिकली, लेकिन इस सर्किट के अंदर यहाँ पर आप देख रहे हैं करंट का फ्लो नहीं हो रहा, राइट। तो यहाँ पर मैंने स्विच ऑन नहीं किया है, करंट का फ्लो नहीं है। जब करंट का फ्लो नहीं है उस केस में ये बल्ब क्या है, ग्लो नहीं है, मतलब बल्ब के अंदर कोई लाइट नहीं आ रही है। लेकिन जैसे मान लेते हैं ये कंप्लीट सर्किट है, फर्दर इसका अदर जो है कनेक्शन आगे है, सर्किट कंप्लीट है, और यहाँ इसको ऑन की कंडीशन में जब मैं रखता हूँ, that's mean अब इस सर्किट के अंदर, इस परिपथ के अंदर करंट मतलब विद्युत फ्लो कर रहा है, राइट। जब इसके अंदर करंट जाएगा, करंट जब इसके अंदर पास करेगा तो आप देख रहे हैं ये बल्ब क्या कर रही है, ग्लो कर रही है, ठीक है। तो उसी प्रकार, ठीक उसी प्रकार हमारे जीवन में स्ट्रेस का काम होना होता है, हमारे जीवन में दबाव जो होते हैं ठीक उसी प्रकार होते हैं। अगर हमारे जीवन में कोई स्ट्रेस नहीं है, जैसे मान लेते हैं अगर आपके जीवन में एग्जाम का प्रेशर आपको ना हो, ठीक है, एग्जाम आपका आने वाला है, आपकी परीक्षा आने वाली है क्लास ट्वेल्थ की या कोई भी आपका एग्जाम अगर है, तो अगर आपके जीवन में स्ट्रेस ना हो तो आप कैसे किस अवस्था में रहते हो, बिल्कुल स्ट्रेस फ्री रहते हो। और स्ट्रेस फ्री रह करके कोई पढ़ाई से कोई टारगेट नहीं, कोई गोल नहीं आपका, रैंडम अपनी अपनी जिंदगी चलती है बस, ठीक है। तो उसका नुकसान क्या होता है कि हम कुछ सीख नहीं पाते, कुछ समझ नहीं पाते, कुछ जान नहीं पाते, because अपने पास कोई टारगेट, कोई गोल ही नहीं है। मैं इसको भी एक और उदाहरण से आपको समझाना चाहूंगा। लेकिन अगर वही अगर अपने जीवन में थोड़ा स्ट्रेस होता है, स्ट्रेस का कहने का मतलब चलो अभी आपके दो महीने बाद, तीन महीने बाद आपके एग्जाम आने वाले हैं, तो आपको थोड़ा स्ट्रेस है कि यार मेरे एग्जाम है, उसके बाद मैं प्रमोट करके नेक्स्ट क्लास में जाऊंगा।
उसके बाद मैं हायर स्टडी के लिए परसू करूँगा या जो है किसी फर्दर कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करूँगा। तो ये क्या है, एक स्ट्रेस है। अगर एग्जाम में मैं इस बार पास नहीं होऊंगा तो मैं कैसे आगे जाऊंगा, या मुझे अगर अच्छे मार्क्स लाने हैं तो अगर अच्छे मार्क्स नहीं ला पाया तब भी आपको स्ट्रेस होगा। तो स्ट्रेस बेसिकली कहीं ना कहीं हमारे दिमाग की बत्ती को जला देता है, और जब हमारे दिमाग की बत्ती जलती है तो हम डेफिनेटली अच्छा काम करते हैं, राइट। मैं आपको एक गोल, जीवन में जब गोल या जीवन में जब स्ट्रेस नहीं होता, जब कोई गोल नहीं होता, राइट, तो उसका एक और मैं आपको उदाहरण देना चाहूंगा। जैसे मान लेते हैं कि आप किसी एक ऐसी ट्रेन ट्रेन में बैठे, ठीक है, आ, और ट्रेन में बैठने के बाद आपने टिकट कहाँ का लिया पता नहीं, ट्रेन में जस्ट बैठ गए विदाउट टिकट, है ना, आपको पता नहीं कि ट्रेन में जाना कहाँ है, है ना। और ट्रेन मान लेते हैं कि एक लॉन्ग डिस्टेंस, लॉन्ग जर्नी पे ट्रेन निकली है, अगर आपको पता नहीं जाना कहाँ है, सो निश्चित रूप से आप पता नहीं कहाँ चले जाएंगे, कोई ठिकाना नहीं है आपका, राइट। तो आ, वहां पर कोई सर्टेनिटी नहीं होगी, कोई निश्चितता नहीं होगी। उसी तरह से अगर हमारे जीवन में, इस जीवन की ट्रेन में अगर हम लोग बैठे हैं, अगर हमारे जीवन के कुछ लक्ष्य नहीं होंगे, कुछ गोल नहीं होंगे, तो हम जीवन को कहाँ लेके जाएंगे स्टूडेंट्स, ठीक है। तो इसी वजह से स्ट्रेस जो होता है, जिसे हम कई बार कह सकते हैं कि वो हमारा फ्रेंड भी है, मतलब हमारा दोस्त है, और कई बार कह सकते हैं हमारा फो है, दैट्स मीन हमारा दुश्मन है। दुश्मन किस केस में होता है? अगर जिस तरह से यहाँ पर मैं एग्जांपल दूं, अगर यहाँ करंट का फ्लो जो एम्पियर करंट में फ्लो कर रहा है, राइट, अगर इस करंट का फ्लो में मैं इलेक्ट्रिसिटी वोल्टेज पीछे से बढ़ा दूं, ठीक है, अभी मान लेते हैं फाइव एम्पियर का करंट इसके अंदर फ्लो कर रहा है, राइट, तो अगर मैं फाइव एम्पियर का करंट ना फ्लो करके इसके अंदर फिफ्टी एम्पियर का करंट फ्लो करूं तो ये बल्ब क्या हो जाएगा, ब्लास्ट हो जाएगा, बिकॉज इसकी एक सर्टेन लिमिट है। उसी तरह से स्ट्रेस थोड़ा तो फायदेमंद है, लेकिन ज्यादा आप लेते हो तो नुकसानदायक है, राइट। तो आप शायद समझ चुके होंगे कि हम स्ट्रेस के बारे में कितने अच्छे से जानने वाले हैं। तो यहां पर आप देख रहे हैं दबाव की प्रकृति, नेचर ऑफ स्ट्रेस, ठीक है। सो नेचर ऑफ स्ट्रेस को अगर मैं आपको समझाना चाहूं तो बेसिकली दबाव, अंग्रेजी भाषा के शब्द स्ट्रेस की उत्पत्ति जो है बेसिकली कहां से हुई है, लैटिन शब्द स्ट्रिक्टस, राइट, जिसका अर्थ है तंग या संकीर्ण अथवा स्ट्रिंगर, जो कि एक क्रिया है, राइट, से हुआ है, जिसका अर्थ होता है कसना, राइट। तो स्ट्रिंगर का अर्थ क्या है, कसना, मतलब एक संकीर्ण अवस्था में एक कसना को हम कह सकते हैं, मतलब एक, एक जो प्रेशर होता है ना, उसको हम कह सकते हैं दबाव, राइट। यह मूल शब्द अनेक व्यक्तियों द्वारा दबाव अवस्था में वर्णित मांसपेशियों तथा श्वसन की कसावट तथा संकुचन की आंतरिक भावनाओं को प्रतिबिंबित करता है, राइट। तो यहाँ पर ये इसको और और अच्छे से एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, कह रहा है ये मूल शब्द जो बेसिकली है, जो स्ट्रेस जो आपका दबाव है, ये जो मूल शब्द है बेसिकली अनेक व्यक्तियों द्वारा दबाव अवस्था में वर्णित, ठीक है। जब हम लोग दबाव अवस्था में आते हैं तो उस अवस्था में वर्णित, मतलब वो खुद जो व्यक्ति इस अवस्था से गुजरता है वो खुद ही बताता है कि हमारी मांसपेशियां ऐसा लगती लगता है कि वो दबी हुई है, उनमें कसावट है, अथवा तथा जो है श्वसन में कसावट है तथा संकुचन की आंतरिक भावनाओं को प्रतिबिंबित करता है, ऐसा वो बताता है, राइट, ऐसा वो वर्णन करता है। प्रायः दबाव को पर्यावरण की उन विशेषताओं के द्वारा भी समझा जाता है। तो दबाव को पर्यावरण मतलब हमारे सराउंडिंग में वो सारी उन विशेषता, वो विशेषता आ जाएंगी जो व्यक्ति के लिए विघटनकारी होती हैं, राइट, मतलब व्यक्ति के अंदर बदलाव ले आती है। दबाव कारक स्ट्रेसर, दबाव कारक मतलब जिसकी वजह से आपको दबाव हो रहा है, वे घटनाएं हैं जो हमारे शरीर में दबाव उत्पन्न करती हैं, राइट। जैसे आपका एग्जाम अभी आ रहा है तो आपको दबाव हो रहा है, राइट, तो वो जो आपका एग्जाम है वो आपके लिए स्ट्रेसर का काम कर रहा है, राइट। ये शोर, जैसे अभी हम एनवायरमेंटल अगर स्ट्रेस ले, जो आपके वातावरण में, जो आपके सराउंडिंग में जो आपके स्ट्रेस है, वो आपका शोर हो सकता है, भीड़ हो सकती है, खराब संबंध हो सकते हैं, या रोज स्कूल अथवा दफ्तर जाने की घटना हो सकती है, राइट। तो कई बार आप डेली स्कूल जाते जाते अगर आपको ब्रेक नहीं मिलता, छुट्टी नहीं मिलती, तो आप लोग उससे भी परेशान हो जाते हो कई बार, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। बाह्य प्रतिबल के प्रति प्रतिक्रिया को तनाव कहते हैं। फिर एक आपको और यहाँ से पॉइंट मिलता है, दबाव के साथ साथ तनाव जिसे स्ट्रेन कहते हैं, तो स्ट्रेन किसे कहते हैं? जो बाहर से प्रतिबल की प्रति, प्रति के प्रति जो आपकी प्रतिक्रिया होती है, मतलब बाहर से जो भी प्रतिबल आपको आ रहा है, जैसे अब आपका स्ट्रेस तो आपको है ही है, लेकिन एग्जाम का वो जो माहौल है उसको दिमाग में रख रख करके आपके अंदर एक स्ट्रेन की भावना भी आ जाती है, एक प्रतिक्रिया जो आपकी होती है उसको हम स्ट्रेन कहते हैं, उसको तनाव कहते हैं, राइट स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर मैं आपको एक सिंपल अंडरस्टैंडिंग से इस फ्लो चार्ट के अकॉर्डिंग मैं आपको थोड़ा सा समझाना चाहूंगा। दबाव अगर आपके जीवन में है या दबाव से आप मतलब पीड़ित हैं या दबाव को आपने महसूस किया है, ऑफकोर्स महसूस सभी करते हैं, मैं भी करता हूं और सभी करते हैं, ठीक है। रही बात उसका, उसको हैंडल करना हमें आना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सो, वो कैसे काम करता है, देखो यहाँ पर दबाव का होने का कुछ न कुछ कारण होगा, राइट। बाह्य अथवा आंतरिक प्रतिबल, तो जो प्रतिबल है वो बाहर का हो सकता है या अंदर का हो सकता है, या हो सकता है आपके मन की कोई ऐसी कुंठा हो, आपके मन के अंदर कुछ ऐसे विचार उठते हो जो जिसकी वजह से आपको दबाव होता हो, या बाहर का कारण होता है, जैसे कि अभी उसने बताया पीछे एग्जांपल हमने देखा शोर, है ना, होता है ना कि बहुत ज्यादा कभी शोर हो रहा है, है ना, ज्यादा नॉइज पोल्यूशन अगर है तो वहां भी हम लोग थोड़ा सा इरिटेशन या स्ट्रेस फील करते हैं। तो ऐसे ही कुछ कारण हो सकते हैं। तो बेसिकली इसको फर्दर हम देखते हैं तो उसके रिजल्ट में हम अपनी जो हमारी आंतरिक दशा होती है वो कैसी हो सकती है, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लेते हैं कि आपका एग्जाम आ गया है तो आपकी आंतरिक दशा कैसी होगी, वो इसमें से कैसी होगी बताइए। जैविक तथा मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है जो दबाव के अनुभव को जन्म देती है, राइट। तो आंतरिक दशा आपकी कैसी होगी, वो एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है जो दबाव के अनुभव, तो आप उसको अनुभव करेंगे कि यार मेरा एग्जाम है, आपको एकदम एक, एक स्ट्रेस सा फील होगा, मतलब एक महसूस होगा एग्जाम है, अभी इतने चैप्टर्स रह गए हैं, अगर हम अपनी स्टडी नहीं करेंगे तो हम पीछे रह जाएंगे या अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे, राइट। तो ये चीज आपको यहाँ से क्लैरिफाई होती है।
और इसके परिणाम में, राइट, देखो यहाँ कुछ कारण हुआ तो आपने कुछ महसूस किया और महसूस जब करेंगे तो उसका कुछ रिजल्ट तो आएगा ना स्टूडेंट्स, राइट। तो ध्यान रखना जो भी आप सोचते हो ना वो भी प्रोसेस होता है, प्रोसेस होने के बाद उसका भी कुछ ना कुछ रिजल्ट आता है। तो अगर आप ज्यादा मतलब प्रेशर देके सोचते हो तो ऑब्वियस सी बात है उसका रिजल्ट तो आना ही आना है। तो दबाव प्रतिक्रिया, राइट, तो अब वो जो आपका परिणाम है वो कि, कि, कैसा हो सकता है, या तो चुनौती पर विजय पाना हो सकता है या बीमारी, तनाव या उससे ग्रसित होकर के आप भाग खड़े हो जाओ, राइट। तो दो ही चीजें हो सकती है। जैसे आपका एग्जाम अगर आ गया और आपके पास समय अगर नहीं है तो आपने सबसे पहले स्ट्रेस फील किया, स्ट्रेस फील करने के बाद अपना टाइम मैनेजमेंट बनाओगे। अगर आपने डट के उस एग्जाम का जो है संधान करना है, उसका सामना करना है, तो उसके लिए आप डटोगे और अच्छे से पढ़ाई करोगे, ओके। अदरवाइज आप भाग जाओगे और भाग जाओगे तो आपको पता है रिजल्ट क्या होगा, ओके। सो थोड़ा इसको डिटेल में और हम समझते हैं। दबाव कारण तथा प्रभाव दोनों से संबद्ध हो गया है, राइट। तो दबाव जो होता है बेसिकली ऑफ कोर्स वो कारण जो जिस वजह से हमें दबाव महसूस हो रहा है और उसका संबंध जिससे है उन, उसका प्रभाव जो बनता है उनसे ही संबंध है। तथापि दबाव का यह दृष्टिकोण भ्रांति उत्पन्न कर सकता है, राइट। और इस प्रकार दबाव का जो ये कह रहे हैं कि ऐसा जो दृष्टिकोण है कई बार हमें कंफ्यूजन में डालता है। सो यहाँ पर हैंस सेले, राइट, जो आधुनिक दबाव शोध के जनक कहे जाते हैं, ने दबाव कहे जाते हैं, ने दबाव को इस प्रकार परिभाषित किया है। तो आप जो है हैंस सेले के द्वारा जो कि बेसिकली आधुनिक जिसको कहा जाता है father of father of modern stress research, तो बेसिकली इन्होंने कुछ अपनी परिभाषा दी है, तो आप इनको यहाँ पर फोकस करना और इसको इसी तरह से आपको एग्जाम में लिखना होगा। आप मेंशन करोगे जब भी लिखोगे तो उससे क्या होगा, आपको वैल्यू पॉइंट्स एडेड होंगे, राइट। तो इन्होंने कैसे परिभाषित किया है, कह रहा है किसी भी मांग के प्रति आ, शरीर की अविशिष्ट अनुक्रिया है, राइट। जब कोई मांग उठती है तो उसके प्रति जो हमारा शरीर होता है कि अविशिष्ट, मतलब कोई एक विशेष नहीं, एक कोई जनरल अनुक्रिया होती है, ऐसा किसने बोला, ऐसा हैंस सेले ने बोला, राइट। अर्थात खतरे का कारण चाहे जो भी हो, व्यक्ति प्रतिक्रियाओं के समान शरीरात्मक शरीर क्रियात्मक प्रतिरूप से अनुक्रिया करेगा। ऐसा किसका कहना है, ऐसा है हैंस सेले के कहना, राइट। जो कि आपको भी लग सकता है कि अब ये कह रहे हैं कि अर्थात खतरे का कारण चाहे जो भी है, लेकिन प्रतिक्रिया जो आपकी होगी क्या एक ही प्रकार की होगी? ऑब्वियस सी बात है, स्पष्ट है बिल्कुल नहीं ऐसे होगी, है ना। ऐसा थोड़ी है कि मतलब आपका एग्जाम है या आपको जॉब की टेंशन है या आपको, आपको कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, है ना, तो या जो है फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो हर एक जो दबाव है वो उसका जो प्रतिक्रिया है एक ही प्रकार होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो उनकी बात से जैसे हम लोग सहमत नहीं हो रहे वैसे और दूसरे और जो है मनोवैज्ञानिक वो भी सहमत नहीं हुए। तो आगे हम देखते हैं, कह रहा है अनेक शोधकर्ता इस परिभाषा से सहमत नहीं है क्योंकि उनका अनुभव है कि दबाव के प्रति अनुक्रिया उतनी सामान्य तथा अविशिष्ट नहीं होती, जितना सेले का मत है। राइट स्टूडेंट तो बिल्कुल ये फोकस आप करना। तो सैले का मत ये था कि दबाव चाहे जौन सा प्रकार का हो, लेकिन जो हम अनुक्रिया करते हैं उसके प्रति जो प्रतिक्रिया होती है वो समान होती है। तो अब दूसरे साइंटिस्ट या दूसरे मनोवैज्ञानिक, ठीक है, या हम खुद को भी लेके आप समझ सकते हैं, आप भी इतना जनरलाइज कर सकते हैं कि वो अलग अलग होगा, सामान्य नहीं होगा। तो वैसे दूसरे साइंटिस्ट ने उनकी बात नहीं मानी। कह रहा है भिन्न भिन्न दबाव कारक दबाव प्रतिक्रिया के भिन्न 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 प्रतिरूप उत्पन्न कर सकते हैं। ऑब्वियस है, बिल्कुल क्लियर है, अलग अलग दबाव के कारण जो है अलग अलग प्रकार से प्रतिक्रिया उत्पन्न करेंगे एवं भिन्न व्यक्तियों की अनुक्रियाएं विशिष्ट प्रकार की हो सकती है और अलग अलग व्यक्ति, मतलब अगर दो व्यक्ति हैं, एक व्यक्ति ये है व्यक्ति नंबर ए, इसको भी बाल वाल बना लेते हैं, और ये है व्यक्ति नंबर बी, राइट। तो ये जो दोनों व्यक्ति हैं, ऐसा नहीं व्यक्ति ए और व्यक्ति बी, ऐसा नहीं कि अगर एग्जाम का इनको दिमाग में आया कि नहीं यार एग्जाम है तो दोनों को सेम तरह के एक ही लेवल का स्ट्रेस आएगा, ऐसा थोड़ी है, ठीक है, वो डिपेंड करता है, राइट। ये हैंडल उसको किस तरह से कर ले, हो सकता है बी बार वो उसको छोड़ के भाग जाए, फेल होने के कगार पे आ जाए, हो सकता है ये इसको बहुत अच्छे से हैंडल करे, वो डिपेंड करता है कौन उसको किस तरह से हैंडल करता है, दोनों का उसको प्रतिक्रिया करने का जो तरीका होगा वो भी अलग होगा, बिल्कुल क्लियर है ये, राइट। अतः यहाँ पर आगे हमने जो पीछे एग्जाम्पल जो हमने पढ़ा था, फर्स्ट हमने जो पार्ट इसको किया था उसमें हमने एग्जाम्पल देखा था एक कि आप खेल का प्रारंभ करने वाले प्रारंभिक बल्लेबाज का दृष्टांत याद कर सकते हैं, राइट। हमने देखा था ना, जो हमने फर्स्ट पार्ट पढ़ा था, आप सभी ने अगर वीडियो देखा होगा तो उसमें देखा था कि जो आपका प्रथम बल्लेबाज होता है जब बैटिंग करने जाता है वो, तो उस पे जो प्रेशर होता है वो एक अलग लेवल का होगा, और जो आखिरी का बल्लेबाज होगा, मतलब इलेवेंथ नंबर पे जो आए, जो जाएगा प्ले करने, उस पे जो स्ट्रेस का लेवल होगा वो अलग तरह का लेवल होगा, राइट। दोनों अलग अलग तरह से वो काम करेंगे, कर रहे होंगे। ऑफकोर्स स्टूडेंट से बिल्कुल क्लियर है। कह रहा अपनी दृष्टि से देखा, देखे, देखेगा और मांग, मांगों तथा उनका सामना करने की हमारी क्षमता का प्रदर्शन ही यह निर्धारित करेगा कि हम दबाव महसूस कर रहे हैं अथवा नहीं, राइट। तो दो, जो भी मांग हमारे सामने हो रही है, जो भी मांग, मांग मतलब जैसे अभी एग्जाम आपका है तो एक आपके लिए एक मांग है, राइट। आप, आपके फैमिली के लोग और खुद आप, जैसे इस, अगर मैं इस गर्ल की बात करूं कि अगर ये सोचे कि मुझे इस बार अच्छे अंक लाने हैं, अगर इन्होंने ऐसा कुछ अपने माइंड में ऐसा लिया, तो अब ये इनकी खुद की एक क्या है, इच्छा है, और बाहर से मांग क्या हो रही है, बाहर से मांग इनका एक मतलब एग्जाम आ गया है तो इनके अच्छे मार्क्स लाने की एक इच्छा जो है, या फैमिली की इनसे जो, जो अपेक्षा जो है वो सब क्या है, मांग को हमें बताती है, राइट। तो उसको लेके इनको क्या होगा, कुछ स्ट्रेस होगा, मतलब चुनौती को जो सामने आएगी उससे निपटने के लिए जो है एक प्रॉपर जो है एक रणनीति, एक स्ट्रेटजी फ्रेम करने की कोशिश की जाएगी। फिर फिर आगे हमें समझाना है स्टूडेंट कि दबाव कोई ऐसी घटना नहीं है जो व्यक्ति के भीतर या पर्यावरण में पाया जाता है, राइट।
फिर आगे देखो ध्यान से और समझिए, कह रहा है दबाव जो है कोई ऐसी घटना नहीं है जो व्यक्ति के भीतर या पर्यावरण में पाया जाता है, इसके बजाय यह एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है, राइट। तो ये भी ध्यान रखना आप लोग बहुत अच्छे से, ऐसा नहीं कि दबाव कोई ऐसी चीज है जो आपके अंदर कोई भीतर ऐसी छिपी हुई है, अगर आप किसी डॉक्टर को दिखाओगे और डॉक्टर उसको निकाल के बाहर कर देगा, राइट। या आपके पर्यावरण में है और किसी बाबा को बुला करके आप झाड़ फूक करवाओगे, दबाव आपका भाग जाएगा, राइट। तो ये सारी चीजें दबाव को आप इससे नहीं हट सकते। कहने का मतलब इनका ये है, स्पष्ट है इनका कहने का मतलब कि दबाव से आप बच नहीं सकते। कह रहे हैं कि यह सतत चलने वाली प्रक्रिया है, में सन्निहित है, मतलब उसके अंदर आपके जीवन में हमेशा दबाव रहेगा। अभी पढ़ाई का दबाव है, उसके बाद हायर एजुकेशन में जाएंगे तो जॉब का दबाव होगा, उसके बाद आपकी शादी, ऑब्वियसली शादी होगी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ेगी तो फैमिली का दबाव होगा, और दुनिया भर का दबाव आपका बढ़ता चला जाएगा। जॉब का होगा और जॉब प्रेशर अलग से, फैमिली प्रेशर अलग से, पर्सनल प्रेशर अलग से, उसी में कई बार बीमार पड़ोगे तो उसका प्रेशर अलग से, और इस तरह से फर्दर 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 रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ती रहेंगी, दबाव तो रहेगा। अब इसका मतलब ये थोड़ी है कि हम दबाव रहे अगर है तो हम क्या करें, हम जीने छोड़ देने, ऐसा नहीं कर सकते ना, राइट। तो हम लोग क्या करना है, उससे निपटना आना चाहिए। उस, उस, उसके लिए हमें जो है एक क्या कहते हैं ना, सेटअप अपना जो है तैयारी करना हमें आना चाहिए कि उन दबाव से हम किस तरह से लड़े। तो जिसके अंतर्गत व्यक्ति अपने सामाजिक एवं सांस्कृतिक पर्यावरण में कार्य संपादन करता है, इन संघर्षों का मूल्यांकन करता है, राइट। तो जो भी संघर्ष उसके जीवन में आता है उसका मूल्यांकन करता है, उसको मतलब अच्छे समझता है, उसके रीजन को जानने की कोशिश करता है, उनसे उत्पन्न होने वाले विभिन्न समस्याओं का सामना करने का प्रयास करता है। और जो उससे जो समस्या उत्पन्न होती है, जैसे मान लेते हैं अगर इन्होंने पढ़ाई नहीं किया, ठीक है, इस बार 2021 के एग्जाम में जो अभी आने वाला है, और उन्होंने सब कुछ बोला कि नहीं कोविड नाइन्टीन की वजह से है ना मुझे सारी समस्या हुई, इस कोरोना वायरस की वजह से मुझे सारी प्रॉब्लम हुई है, इसके वजह से, तो ये ऐसे ऐसे कुछ ना कुछ घटनाएं तो घटती रहेंगी स्टूडेंट्स, है ना। एक बार उन्होंने एक्सक्यूज दिया और उससे क्या होगा, इसका रिजल्ट जो है अगर इनका नहीं अच्छा आया, राइट, तो आगे इनको बहुत सारी समस्या और सामना करना पड़ेगा। फिर उस टाइम ये सोचेंगे काश मैंने अपनी जो आ, समय था अगर उस कोविड नाइन्टीन के पीरियड में भी, because हम तो फ्री बैठे हैं, जो स्टूडेंट्स आप लोग तो घर में बैठे हो ना, आप लोगों को कोई समस्या नहीं, तो कम से कम आप बैठ के स्टडी तो अच्छे से कर सकते हो, राइट। तो अगली बार के लिए ये क्या होंगी, सचेत हो जाएंगी अगर इसका मूल्यांकन अच्छे से करें, क्या कारण है कि इनके नंबर अच्छे नहीं आए, राइट, जो उन्होंने सब कुछ थोप दिया कोरोना वायरस के ऊपर। तो वही ठीक वही जो, जो इस, इस बार जो घटना घट रही है, दबाव एक गत्यात्मक मानसिक और संज्ञात्मक अवस्था है। गत्यात्मक जो हमेशा चलने वाली, मानसिक और संज्ञात्मक मतलब आपके बौद्धिक स्तर के रूप से वो एक ऐसी अवस्था है जो आती रहेगी, लेकिन आपका दिमाग उसको किस तरह से लेता है, उसको कैसे हैंडल करता है, मैंने जैसे पीछे आपको बताया है ना, वो लाइट वाला एग्जांपल दे करके कि फ्रेंड है कि फो है, आप उसको क्या लेना है आप उसको समझ के चलोगे। वह समस्थिति को विघटित करता है या एक ऐसा असंतुलन उत्पन्न करता है, कह रहा है जो समस्थिति को विघटित करता है या एक ऐसा असंतुलन उत्पन्न करता है जिसके कारण उस, उस असंतुलन का समाधान अथवा समस्थिति को पुनः स्थापित करने की आवश्यकता उत्पन्न होती है। कहने का मतलब यह है, दबाव कंडीशन में जब आप जाते हैं तब दो चीजें घटित हो सकती है, या तो आप उससे निपट जाओ या तो वो पूरी तरह से ध्वस्त हो जाएगी, दोबारा से फिर रणनीति बनाओ, दोबारा से। मान लेते कोई बच्चा है, अगर उसने इस बार दबाव में आकर के पढ़ाई अच्छे से नहीं की और फेल हो गया बच्चा, तो ये उसके लिए एक घटना घट गई, अगली बार फिर अच्छे से या तो पढ़े वो, राइट, या तो पढ़ाई छोड़ दे, कुछ और काम करे, डिपेंड करता है उसका वहां पर क्या प्लानिंग है, या तो दबाव उसके सामने आया, उसने अच्छे से उसको टारगेट किया, एक बढ़िया रणनीति बनाई, बनाई, एक बढ़िया स्ट्रेटजी बनाई और उसने पढ़ना शुरू किया और बहुत अच्छा परफॉर्म किया, ठीक है। तो यही है रास्ते अपने पास। तो यहाँ पर हमने देखा दबाव को पीछे से अच्छे से समझा, है ना। तो अभी नेक्स्ट आपके जो आते हैं मनोवैज्ञानिक, है ना, तो जो कि आपके हैं लेजार्स, राइट। तो इन्होंने बेसिकली दो प्रकार का मूल्यांकन दिया है स्टूडेंट, जो कि आपका प्राथमिक मूल्यांकन और द्वितीयक मूल्यांकन को हम यहाँ पर अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। और प्राथमिक मूल्यांकन के अंतर्गत आपका आता है सकारात्मक, तटस्थ अथवा नकारात्मक, तो जिसको हम स्टेप बाय स्टेप यहाँ आपको समझाने का प्रयास करते हैं। कह रहा है दबाव का प्रत्यक्षण मतलब उसकी समझ व्यक्ति द्वारा घटनाओं के संज्ञात्मक मूल्यांकन तथा उससे निपटने के लिए उपलब्ध संसाधनों पर निर्भर करता है, राइट स्टूडेंट्स। कह रहा है दबाव जिसे आपके सामने आता है, राइट, तो उसका प्रत्यक्षण सबसे पहले आप करेंगे, उसको समझेंगे और फिर उस घटना के संज्ञात्मक मूल्यांकन मतलब अपने बौद्धिक स्तर से उसका मूल्यांकन करेंगे, उसकी परख करेंगे कि भाई ये क्या कारण क्या है, मेरे कम नंबर आने के या मेरे फेल होने के रीजन क्या है, राइट। तो उसको उसका मूल्यांकन करेगा, समझेगा और उसके बाद उनसे निपटने के लिए उपलब्ध जो भी उसके पास संसाधन है, राइट, जो भी उसके पास संसाधन है उसको लेकर के वो तैयार हो जाएगा, खड़ा हो जाएगा। जैसे मैं जस्ट एक एग्जांपल आपके लिए एक देता हूं। जैसे मान लेते हैं कि आप रास्ते में जा रहे हो और आपको डॉग से मतलब कुत्ते से आपको डर लगता है, राइट, चाहे आप बॉय हैं या गर्ल हैं, कई बार कुछ लोग कुत्तों से डरते हैं और आपको किसी एक किसी के डॉगी ने आपका पीछा कर लिया और जैसे ही डॉगी ने पीछा किया तो आपके माइंड में क्या होगा, एक प्रेशर उत्पन्न होगा, ठीक है। जब प्रेशर आएगा, जब दबाव आएगा, उस स्थिति में आपके सराउंडिंग में कुछ तो है नहीं, ना बंदूक है ना कुछ है, है ना, ऐसा तो कुछ नहीं, डंडा है, कुछ नहीं मिलेगा आपको सराउंडिंग में, तो आप क्या करेंगे, आप अगल बगल जो आपके सामने, देखो यहाँ पर इन्होंने क्या बताया, संसाधन है जो कि आपके अगल बगल है। हो सकता है आप अपने पैरों की चप्पल या जो है जूते या जो है अपने पैरों का इस्तेमाल करें, या जो है पास आसपास के पत्थर वगैरह उठा के मारने की कोशिश करें, या आसपास कुछ और तलाशने की कोशिश करें, या बगल में कोई है उसको बुलाने का प्रयास करें। तो ये संसाधन है फिलहाल उस टाइम का दबाव हैंडल करने के लिए। उसी प्रकार जब हमारे जीवन में दबाव आते हैं तो हमारे पास जो भी लिमिटेड संसाधन या अनलिमिटेड संसाधन जो भी अपने पास हमारे पास है, हम उसका क्या करते हैं, यूटिलाइज करते हैं, उसका यूज करते हैं उस दबाव से निपटने के लिए, राइट। तो यहाँ पर आपके अगले जो मनोवैज्ञानिक, जो कि सेम इसी चैप्टर नंबर थर्ड जो कि साइकोलॉजी का हम लोग कर रहे हैं, आ, बहुत इंपॉर्टेंट इनका भी व्यू रहा है, तो इनको भी आपको अच्छे से फोकस करके पढ़ना है।
लेजार्स, राइट, एवं उनके सहयोगियों द्वारा प्रतिपादित दबाव के संज्ञात्मक सिद्धांत पर आधारित दबाव प्रक्रिया को चित्र 3.2 में प्रदर्शित किया गया, जो मैं अभी अभी आपको दिखाऊंगा। दबाव पूर्वक परिस्थिति के प्रति एक व्यक्ति की अनुक्रिया बहुत सीमा तक घटनाओं के प्रत्यक्षण और उनकी व्याख्या या मूल्यांकन पर निर्भर करती है। राइट स्टूडेंट्स, समझ रहे हैं ना? तो जैसे मान लेते हैं आपके जीवन में दबाव आया या मेरे जीवन में कोई समस्या दबाव आया, तो सबसे पहले मैं उसको समझने की कोशिश करूंगा, यार दबाव तो आ चुका है, मेरे सामने समस्या तो आ गई है ना, अब उसका मैं मूल्यांकन करूंगा, उस उन घटनाओं को समझने का प्रयास करूंगा, उसके बाद फिर मैं क्या करूंगा, कोई कदम, कोई सॉलिड अपने स्टेप उठाने की कोशिश करूंगा। फिर कह रहे हैं देखो लेजार्स ने दो प्रकार के मूल्यांकन में भेद किया है, राइट, जो है प्राथमिक और द्वितीयक। ठीक है, तो यहां हमें दो प्रकार के मूल्यांकन मिलने वाले हैं, राइट। तो आपका जो पहला मूल्यांकन, इसे प्राथमिक मूल्यांकन कहेंगे, प्राइमरी अप्रेजल का संबंध एक या नए चुनौतीपूर्ण पर्यावरण का उसके सकारात्मक, तटस्थ अथवा नकारात्मक परिणामों के रूप में प्रत्यक्षण से है। अब आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे कि सर यहाँ पर सकारात्मक या तटस्थ, इसे हम न्यूट्रल कहते हैं, अथवा नकारात्मक। सकारात्मक मतलब पॉजिटिव हो गया, राइट, या तो पॉजिटिव होता हो जाए या तो न्यूट्रल हो जाए, सॉरी न्यूट्रल मतलब जीरो, नथिंग, है ना, और नेगेटिव मतलब उसका नेगेटिव ले लीजिए। जैसे मतलब ये मैंने एग्जांपल दिया था ना डॉगी वाला अभी, जैसे मान लेते हैं यहाँ है कोई बंदा, कोई बच्चा, है ना, कोई मेल फीमेल कोई भी, तो अगर डॉगी ने इसका पीछा किया तो अब वहां पर अगर उसकी सकारात्मक बुद्धि काम करती है तो आसपास के जो भी संसाधन होगा उसको उठाएगा, या तो अपने दिमाग का इस्तेमाल करेगा, उसको डांटेगा। कुत्ते से कई बार डॉगी होते हैं ना, अगर उनसे बात लगो करना ना, चुप हो जा बेटा, चुप हो जा, क्यों भौंक रहा है ना, ऐसा भी बोलो तो वो शांत हो जाते हैं, उसको उनको लगता है कि नहीं यार ये कुछ मुझे समझा रहा है, ठीक है। तो उस अब ये डिपेंड करता है कि वो उसको सकारात्मक लेता है कि न्यूट्रल हो जाता है। न्यूट्रल अगर होगा तब क्या होगा, अगर वो न्यूट्रल होगा तो कुछ बोलेगा नहीं, खड़ा हो जाएगा, शिथिल हो जाएगा, ठीक है। और अगर नकारात्मक हुआ तो डर जाएगा, भयभीत हो जाएगा, हो सकता है भागे या वहीं लेट जाए, वहीं गिर जाए, और उसके बाद डॉगी हो सकता है उसको काटे भी, है ना। तो ये तीन चीजें यहाँ पर आती है प्राथमिक मूल्यांकन के अंडर में। तो जब भी हमारे जीवन में दबाव आता है तो या तो हम पॉजिटिव हो जाते हैं, मतलब पॉजिटिव कदम उठाते हैं, राइट, सकारात्मक, तटस्थ मतलब न्यूट्रल हो जाता है, कुछ बंद हो जाता है, सब कुछ स्टॉप हो जाता है, और नेगेटिव मतलब सब कुछ उल्टा करना शुरू कर दे, जो नुकसानदायक होता है। तो मैं इस स्क्रीन पे आपको इसको क्लेरिफाई करता हूं और अच्छे से, राइट स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसको तीन स्टेप में समझाया गया है। पहला है दबाव कारक, दूसरा है व्यक्ति की विशेषताएं। देखो अलग अलग व्यक्ति की अलग अलग विशेषता होती है और दबाव के कारक भी अलग अलग होते हैं, और उसके बाद संसाधन, ठीक है। हम इसको अच्छे से समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ये है। ये ठीक ठीक आपके क्लास ट्वेल्थ के साइकोलॉजी, वही सेम चैप्टर नंबर थर्ड से मैंने लिया है ये, ठीक है। मतलब एनसीईआरटी बेस्ड जो आपकी साइकोलॉजी की मनोविज्ञान की जो बुक है ठीक उसी से मैंने ये प्रॉपर फ्रेम किया है, बस इसको मैंने अपने अकॉर्डिंग इस कार्ड्स को मैंने प्रिपेयर किया है, ठीक है स्टूडेंट्स। सो यहाँ पर दबाव के कारक में बेसिकली आप देखेंगे सबसे पहले प्रकार, तो प्रकार में आपका ये पर्यावरणीय दबाव हो सकता है, मनोवैज्ञानिक हो सकता है, सामाजिक हो सकता है। अब पर्यावरणीय कहने का मतलब क्या है कि पर्यावरण से मान लेते हैं कि आपको शोर पसंद नहीं है, है ना, आपको नॉइज पसंद नहीं है, राइट, तो आपको पास पड़ोस का एक शोर शराबा मिल रहा है, राइट, तो ये पर्यावरणीय आपका दबाव हुआ, राइट, राइट, समझ रहे हैं ना स्टूडेंट्स। इसके बाद नेक्स्ट आपका मनोवैज्ञानिक हो गया, जो मन से रिलेटेड है, जो किससे रिलेटेड है, मन से। आपका एग्जाम का स्ट्रेस आपके दिमाग में चल रहा है तो मनोवैज्ञानिक है। सामाजिक, कई बार हमें सामाजिक परेशानियां भी, परेशानियों का भी सामना करना पड़ता है। समाज अच्छा जब नहीं होता या किसी एक सर्टन कम्युनिटी में कुछ ऐसी समस्याएं होती हैं जहां पर हम उस एक प्रकार का ये भी दबाव का कारण बनता है। जैसे मान लेते हैं कुछ ऐसी कम्युनिटी है जहां पर गर्ल्स को नहीं पढ़ाने को बोला जाता, ज्यादा उनको एजुकेशन नहीं दी जाती, ये सामाजिक दबाव बनता है ऐसे बच्चों के लिए, ठीक है। अब इसका आयाम, आयाम का मतलब इसका एक जो रेंज है ना, उसकी मतलब आयाम का कहने का मतलब इसको आप इस तरह समझिए कि उस वो दबाव की जो लिमिट है वो हाई है कि लो है, आप इस तरह से आप समझ सकते हैं। तो उसकी आयाम में कई कई सारी चीजें आएंगी, राइट। उसके अंदर सबसे पहले आएगा तीव्रता, उसकी तीव्रता कैसी है, राइट। तो वो जो पर्यावरणीय समस्या है उसकी तीव्रता बहुत ज्यादा है, कम है या मीडियम है। अवधि कितने समय तक है वो, जटिलता बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स तो नहीं है, राइट। और भविष्य कथनीयता और भविष्य में और भी क्या चांसेस है, कुछ इस तरह से हम उसके बारे में क्या और कह सकते हैं। तो इस तरह से दबाव के ये सारे कारक हैं जिसकी वजह से दबाव उत्पन्न होता है, राइट स्टूडेंट्स। अब रही बात यहां पर व्यक्ति की विशेषता। अब इस बंदे को दबाव ये सारे क्या है मिल गए, इतने सारे दबाव इस बंदे को मिले, इतने सारे कारण। तो अब ये बंदा किस टाइप का बंदा है, राइट, ये बंदा जो है ये किस टाइप का बंदा है, जिसे हम सबसे पहले व्यक्ति की विशेषताओं के अंदर देखें हम तो आपका सबसे पहला आता है शारीरिक। तो शारीरिक में सबसे पहला देखो क्या आ रहा है, शारीरिक स्वास्थ्य, है ना। कई बार अगर हमारे स्वास्थ्य अच्छे होते हैं और दबाव हमें मिलता है तो हम उसको झेल जाते हैं। तो अब ये आपका शारीरिक स्वास्थ्य क्या उसकी विशेषता है, क्या बंदा जो है स्वस्थ है कि पता लगा उसकी सेहत भी अच्छी नहीं है, दबाव आया वो पूरी तरह से और ज्यादा बेचारा गायब हो गया वो। शारीरिक गठन संवेदनशीलता, और शारीरिक गठन उसकी संवेदनशीलता कितना संवेदनशील है, मतलब कोई समस्या जब आ रही है आ रही है उसके सामने, उसको लेकर कितना वो संवेदनशील होता है, कितनी उसकी समझ होती है। और नेक्स्ट आपका आता है मनोवैज्ञानिक। तो मनोवैज्ञानिक में बेसिकली आपका आता है मानसिक स्वास्थ्य, स्वभाव या स्व संप्रत्यय, मतलब स्वयं को लेके। देखो ये मानसिक स्वास्थ्य आप समझ रहे हैं, सीधे सिंपल सी बात है, आपका स्वभाव है, आपका स्वभाव उसके बाद जैसे मान लेते हैं आपके सामने कोई समस्या जब आती है, जैसे मान लेते हैं आपकी किसी से लड़ाई हो गई, राइट, तो आपका स्वभाव तुरंत वहां पर क्या होगा, वो एक अलग तरह से काम करना शुरू करेगा, बदल जाएगा, या आपको अपने आप को बैलेंस करना शुरू करेंगे, या हावी होना कुछ होना शुरू करेंगे। डिपेंड करता है कि कंडीशन और आप आप किस प्रकार के व्यक्ति हैं। उसके बाद स्वसंप्रत्यय, आपका स्वयं पर कैसा विश्वास है, राइट, आपका सेल्फ को लेकर कितनी पॉजिटिविटी है, तो वो ये स्वयं संप्रत्यय आपका अपने को लेकर के क्या अपेक्षा रखते हो, आप अपने को लेकर के कितना आप इवेल्युएट करते हो, कितनी वैल्यू देते हो, ये सब इसके अंदर आएगा, राइट। सांस्कृतिक हो सकता है तो आप सांस्कृतिक परिभाषाएं तथा अर्थ प्रत्याशित अनुक्रिया शैली, कुछ ये आपकी सांस्कृतिक चीजें जो व्यक्ति की विशेषता के अंदर डाली गई है। अब संसाधन आपके लिए क्या होगा? संसाधन देखो, भौतिक संसाधन में धन हो सकता है, चिकित्सक देखभाल आदि हो सकती है, राइट। और व्यक्ति के अंदर कौशल सामना करने की शैली, जैसे मान लेते हैं आप, मैंने आपको एग्जांपल दिया ना कि जैसे अगर डॉगी ने आपका पीछा किया तो वहां पर आप वहां धन से तो काम चलने वाला नहीं है कि आप डॉगी को धन दिखाओगे, बेटा यार मत आए मेरे पास, भाग जा, ले सौ रुपए ले तो चला जा, ऐसा तो हो नहीं सकता। या डॉक्टर को नहीं बुला लोगे, चिकित्सक देखभाल वहां पर तो जाना नहीं है, राइट। तो ये भौतिक चीजें, तो ये चीज नहीं हो सकती। अब व्यक्ति का वहां पर कौशल ही काम आएगा, राइट स्टूडेंट्स। तो इसी तरह से आपका अगला जो आपका संसाधन है वो सामाजिक, जिसके अंदर हमारा जो सामाजिक नेटवर्क होता है, जैसे हम लोग को कभी जब स्ट्रेस होता है, जैसे अगर आप अभी स्ट्रेस की कंडीशन से, दौर से अगर आप गुजर रहे हैं, तो हमारे पेरेंट्स जो होते हैं, हमारे जो एल्डर्स होते हैं, हमारे फैमिली मेंबर्स जो होते हैं, हमारे रिलेटिव्स होते हैं, कई बार वो अगर हमारे हमारे साथ उनका नेटवर्क बहुत अच्छा होता है तो वो आते हैं, हमें समझाते हैं, हमें सांत्वना देते हैं, हमें बताते हैं कि नहीं बेटा आप अच्छे से करोगे, आपका बहुत अच्छा होगा। So you don't have to worry at all. Okay, so students next आपका जो आपका है द्वितीयक मूल्यांकन, ठीक है। लेजार्स का द्वितीयक मूल्यांकन बेसिकली क्या है, इसके अंतर्गत हमें पढ़ने को मिलता है घटना के चुनौतीपूर्ण होने का मूल्यांकन। मतलब जो भी घटना है, अगर वो घटना आपकी चुनौतीपूर्ण है, राइट, मतलब उसको चुनौतीपूर्ण लिया जाना है या नहीं, उसका मूल्यांकन हम करते हैं। उस दबावपूर्ण घटना का सामना करने की योग्यता की प्रत्याशा से संबंध है। मतलब क्या आपके अंदर सामना करने की जो भी घटना है, चाहे वो एग्जाम है या नौकरी की तलाश है या जो है फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी है या किसी से लड़ाई हो गई है या कोई भी घटना, ठीक है, तो उसको हम हैंडल करने की जो क्षमता है, जो चुनौती है, क्या उसके लिए हम प्रत्याशित हैं, राइट, कि उस पर विजय पाना संभव है तथा उससे लाभ भी उठाया जा सकता है। जब हम किसी घटना का प्रत्यक्षण दबावपूर्वक घटना के रूप में करते हैं तो प्रायः हम उसका क्या करते हैं, द्वितीयक मूल्यांकन, सेकेंडरी अप्रेजल करते हैं, राइट स्टूडेंट। शायद समझ चुके होंगे आप लोग। तो जो आपके मनोवैज्ञानिक लेजार्स थे उनका सेकेंडरी मूल्यांकन के अंदर अंतर्गत, मतलब जो सेकेंडरी अप्रेजल है द्वितीयक मूल्यांकन के अंतर्गत उन्होंने रखा है कि जब आप घटना को मूल्यांकित करके उसके लिए चुनौतीपूर्ण ढंग से खड़े खड़े अगर होते हैं, ठीक है, और अपने संसाधनों को इकट्ठा करने की कोशिश करते हैं, तो ये द्वितीयक मूल्यांकन में आपका आता है, राइट। तो जो व्यक्ति अपनी अपनी सामना करने की योग्यता तथा संसाधनों का मूल्यांकन होता है, राइट। जो व्यक्ति जो भी है उसका खुद को लेके उसकी योग्यता और संसाधन का मूल्यांकन वो करता है कि क्या वे उस घटना द्वारा उत्पन्न नुकसान, खतरे या चुनौती से निपटने के लिए पर्याप्त है कि नहीं है, राइट स्टूडेंट्स। से मान लेते हैं आप रात को जा रहे हैं और आपको बदमाशों ने घेर लिया। अब उन बदमाशों ने जो घेरा, ये जो बदमाश लोग आपको घेर लिए, राइट, मान लेते हैं तीन आप अकेले हो। अब डिपेंड करता है कि इस कंडीशन में आप क्या लो, मतलब कैसा डिसीजन लो। क्या आप यहाँ मूल्यांकन करेंगे ना कि यार मैं इनसे लड़ पड़ूं, लड़ूं कि जो भी मेरे वॉलेट में है, जो भी मेरे पर्स में है, जो भी धन संपदा में अभी मेरे पास फिलहाल उस टाइम है, मैं उसको दे करके उनसे किस तरह से छुट्टी पाऊं, राइट। तो ये डिपेंड करता है वहां पर। तो ये सबसे पहले आप अपना मूल्यांकन करते हैं, ये सेकेंडरी अप्रेजल के अंदर आएगा। तो इस तरह से हो सकता है आपसे एक लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग बेस भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं आपके क्लास ट्वेल्थ की साइकोलॉजी के एग्जाम में, राइट। तो आपको इसकी समझ होनी चाहिए किस अप्रेजल में कौन से आपके द्वितीयक में आएगा कि प्राथमिक में आएगा। तो यहाँ पर द्वितीयक उसमें कंडीशन में यह बेसिकली आ रहा है। कह रहा है ये संसाधन मानसिक, देखो मैंने बताया ना मानसिक हो सकता है, कुछ लोग दिमाग से बहुत तेज होते हैं, दिमाग का इस्तेमाल करते हैं, लड़ाई झगड़ा नहीं करते। जैसे आपके आईएएस के एग्जाम, जब आईएएस के लिए आप प्रिपेयर करते हैं, जो आईएएस होता है वो आईपीएस से बहुत ज्यादा दिमाग उसका तेज होता है, पता है आप लोग को। आईपीएस थोड़ा एग्रेसिव होता है, आईपीएस का एग्रेसिव होना ही चाहिए, राइट। आईपीएस का एग्रेसिव होना आ, को होना ही चाहिए, जबकि आईएएस जो होता है, राइट, वो एग्रेसिव नहीं होता है, वो बहुत बड़े से बड़े लफड़े को बिना लड़ाई झगड़ा करे या बिना मारपीट करे उसको निपटा सकता है, ये अपने दिमाग के स्तर पर। और ये जो आईपीएस होता है ये तो सबसे पहले पहुंचेगा, पहले तो तोड़ाई शुरू करवाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, डिफरेंस है ये, ये डिफरेंस है स्टूडेंट, राइट। तो वही है मानसिक, शारीरिक। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जहां दिमाग से काम नहीं चलता, एक कहावत है हमारे आ, मतलब यहाँ देसी कहावत है ना, सीधे उंगली से जब घी नहीं निकलता उंगली हमें टेढ़ी करनी पड़ती है, तो ऐसा भी है, तो हमें इनकी भी जरूरत पड़ती है, राइट। मतलब या आईपीएस कम नहीं है, इनका भी मतलब इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा ही है, राइट, इस सोशल सर्विस से बेसिकली। तो कहने का मतलब मैं यहाँ पर आपको एग्जांपल देना ताकि आपको क्लैरिफिकेशन मिल सके, और आपका व्यक्तिक हो सकता है कि आप, आप बेसिकली किस प्रकार के हैं अथवा सामाजिक हो सकता है, राइट। यदि कोई व्यक्ति समझता है कि संकट से निपटने के लिए उसको सकारात्मक अभिवृत्ति, स्वास्थ्य, कौशल और सामाजिक अवलंबन उपलब्ध है तो वह कम दबाव का अनुभव करेगा। सिंपल सी बात है स्टूडेंट्स, अगर आपके सामने संकट आ गया, राइट, और आपके सामने संकट आने के बाद आपके पास एक अच्छा स्वास्थ्य है, आप सकारात्मक हो, देखो स्वास्थ्य आपके पास अच्छा है, आप सकारात्मक हो, आपके अंदर कुछ कौशल है, मतलब कुछ क्वालिटीज है आपके अंदर, और आपका सामाजिक जो ताना बाना है वो बढ़िया है, मतलब आपके फैमिली मेंबर्स वो सपोर्टिव है और आपको धन की भी कमी नहीं है। अब बताओ दबाव आए ना भाई, आने तो दबाव, हैंडल तो आराम से कर लोगे ना, इतने सारे आपके पास लाइफ लाइन तो जो है, है ना, तो इनसे तो आप आराम से निपट ही लोगे। अब एक भी अगर लाइफ लाइन नहीं होती तो उस बंदे के लिए तो मुश्किल है ना स्टूडेंट्स, राइट। कह रहे हैं मूल्यांकन का यह द्वितीय प्रक्रम न केवल हमारी संज्ञात्मक और व्यवहारात्मक अनुक्रिया निर्धारित करता है, बल्कि बाह्य घटनाओं के प्रति हमारी सांवेगिक और शरीर क्रियात्मक अनुक्रिया को भी निर्धारित करता है। मतलब ऐसे जो मूल्यांकन होते हैं न कि हमारे सिर्फ और संज्ञात्मक व्यवहार, बल्कि जो बाहर की घटना हो उनके प्रति भी हमें क्या करता है, एक संवेग हमारे अंदर निर्धारित करता है, राइट स्टूडेंट्स। तो अभी कुछ स्लाइड आपकी रह गई हैं तो मैं जल्दी जल्दी कवर कर लूं, बिकॉज मैंने आपको बताया था वीडियो आपकी थोड़ी सी बड़ी बनेगी, तो आप लोग को भागना नहीं है, स्किप नहीं करना है स्टूडेंट, ठीक है। सो नेक्स्ट uh, मैं आपको बताऊं तो ये मूल्यांकन अत्यंत आत्मनिष्ठ होते हैं और अनेक कारकों पर निर्भर करते हैं। एक कारक इस प्रकार की दबावपूर्ण परिस्थितियों से निपटने का पूर्व अनुभव, जैसे एक बात यहाँ पर और है, इसे मान लेते हैं कि आपके जीवन में वैसा दबाव पहले आया है, जैसे मान लेते हैं कि अभी आपने ट्वेल्थ क्लास में आपने एग्जाम का आपके पास स्ट्रेस आया और आपने उससे अच्छे से निपट लिया, है ना, और आपने एक स्ट्रेटजी बनाई, स्ट्रेटजी बना करके आपने अच्छा परफॉर्म किया, आपका रिजल्ट बहुत अच्छा रहा, आपके स्कोर आए हैं 98%, राइट, आपकी रिपोर्ट कार्ड जो आई है 98% आपका स्कोर रहा, राइट स्टूडेंट्स। तो अगर आपका इस दबाव वाली कंडीशन के अंदर भी आपने एक अच्छी स्ट्रेटजी बनाई, एक अच्छी रणनीति बनाई और आपने 98% स्कोर किया, तो जब भी अब मान लेते हैं कि आप फर्स्ट ईयर में गए आप या कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं और वहां भी गलती से आपने पढ़ाई नहीं की, मान लेते हैं कोई और समस्या आ गई और उस टाइम फिर आपको दोबारा से जो आपके सामने दबाव आएगा तो उस दबाव भरे कंडीशन में आप इजिली, बिकॉज पहले आपने उसको हैंडल किया हुआ है तो अच्छे से हैंडल तब भी कर सकते हो, उस बार भी आप परफॉर्मेंस करने के चांसेस आपके साथ होते हैं। तो वही मतलब क्या पहले कोई एक्सपीरियंस आपका है, अगर पहले आपका एक्सपीरियंस है दबाव को झेलने का तो अच्छे से आप दबाव को झेल जाएंगे, तो यही इन्होंने समझाया है। दूसरा है, ये यहाँ पर एक आपको और बात बता रहे हैं कि एक अन्य कारक, जो ये दूसरा कारक है वो कैसा कारक है, ये एक अन्य कारक है कि दबाव कि क्या दबाव उत्पन्न करने वाली घटना नियंत्रण या कंट्रोलेबल है कि नहीं, मतलब वो नियंत्रणीय है कि नहीं, मतलब वो जो घटना घट रही है या जो घटना घट चुकी है, क्या ऐसी घटना अपने कंट्रोल में है कि नहीं। जैसे मान लेते हैं आपके जीवन में कोई ऐसी समस्या आ गई, अगर वो घटना कंट्रोलेबल है, उसको कंट्रोल कर किया जा सकता है, राइट, तब तो ठीक है। कुछ घटना हमारे जीवन में ऐसी भी होती है स्टूडेंट जिसको कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे मान लेते हैं कि अगर किसी की फैमिली में डेथ हो जाए तब वो तो कंट्रोल की घटना नहीं है, अब उसको तो कंट्रोल नहीं कर सकते, भले आपके पास कितनी भी धन संपदा हो, कुछ भी हो, लेकिन जिसका जाना है वो तो फिक्स है, वो तो जाएगा ही, तो वो अनकंट्रोल्ड घटना है। तो वहां पर भी हमें आ, किस तरह से उस प्रकार के दबावों का, जब कोई अपना प्रिय अपने फैमिली पर्सन कोई जाता है तो ऐसी घटनाओं का किस प्रकार से हम डट के मुकाबला करते हैं, ये भी एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है और ये भी इसी श्रेणी में आपका रखा गया है।
तो डिपेंड करता है कि वो घटना कैसी है, नियंत्रणीय है या अनियंत्रणीय है, अर्थात क्या परिस्थिति जो है पर व्यक्ति का नियंत्रण या प्रभुत्व है कि नहीं है, राइट। परिस्थिति मतलब जो बाहर की स्थिति है। एक व्यक्ति जो यह विश्वास करता है कि वह किसी नकारात्मक परिस्थिति के प्रारंभ होने या उनके उसके प्रतिकूल परिणामों को नियंत्रित कर सकता है, तो वह उस व्यक्ति की अपेक्षा जिस व्यक्ति के नियंत्रण का कोई बोध न हो कम दबाव का अनुभव करेगा। परफेक्ट बात है। इसे मान लेते हैं कि अब इस व्यक्ति के सामने ऐसी घटना आई है, ठीक है, तो इसके जीवन में अगर पहली बार इसने अपने जीवन की रिस्पॉन्सिबिलिटी में पहली बार इसके सामने अगर ऐसी कुछ घटना घटी है तो वो उसको झेल नहीं पाएगा। और इसी कंपैरिजन में इसके फादर जो होंगे उन्होंने डेफिनेटली अपने फैमिली मेंबर में लोगों को जाते हुए देखा है, अपने से विदा होते देखा है, तो ऐसी कंडीशन में ये ज्यादा इसको समझाने के लायक खड़े रहेंगे, समझाएंगे, इसको हिम्मत देंगे, राइट स्टूडेंट। तो ये सारी चीजें आपको क्लैरिफिकेशन में लेनी चाहिए। ओके, सो उसी का इन्होंने एग्जांपल दिया है। आत्मविश्वास इसके लिए चाहिए, सक्षमता की भावना आ, यह निर्धारित कर सकती है कि व्यक्ति किसी परिस्थिति का मूल्यांकन एक खतरा या चुनौती के रूप में करेगा, ये डिपेंड करता है। इसी प्रकार किसी दबाव कारक के अनुभव तथा परिणाम एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में भिन्न-भिन्न होते हैं, राइट। मैंने ये चीज आपको पहले क्लियर की थी कि दो अगर व्यक्ति हैं और दबाव की जो समस्या है वो अगर एक है, तो ऐसा नहीं कि दोनों समान प्रकार से जो है आ, उस टेंशन को लेंगे, ऐसा नहीं है ना। हो सकता है दोनों अलग अलग प्रकार से उस टेंशन को ले, ठीक है, हो सकता नहीं, ऐसा होता ही है। दबाव का पद उन सभी पर्यावरण व्यक्ति घटनाओं को समाहित करता है जो किसी व्यक्ति के कुशल क्षेम या कल्याण के लिए चुनौती या खतरा होते हैं। ये दबाव कारक बाह्य हो सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बाह्य कारक पहले बताया था जो पर्यावरण वाले हैं, जैसे शोर हो गया, वायु प्रदूषण हो गया, तमाम तमामी। सामाजिक हो सकते हैं, किसी मित्र से संबंध टूटना, अकेलापन, ये आपके हो सकते हैं, या मनोवैज्ञानिक हो सकते हैं, आपकी खुद की कोई चिंता, कोई व्यथा, कोई मानसिक कुंठा, ठीक है। तो अब हम आ चुके हैं स्टूडेंट्स अगली स्लाइड पे। ये स्लाइड आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ ही स्लाइड्स और रह चुकी है, अगर आप थक चुके हो तो। वीडियो बड़ी थी, मैंने आपको पहले ही बताया था क्लास ट्वेल्थ की साइकोलॉजी के लिए सेकंड जो आपका पार्ट आया है थर्ड चैप्टर का बेसिकली, ये काफी डिले आया है और इसी वजह से मैंने चाहा कि कवरेज ताकि ज्यादा कुछ हो सके, और ये इस वीडियो को बनाने में भी स्टूडेंट्स काफी टाइम लगा है, इस स्लाइड मेकिंग में काफी टाइम लगा है, तो प्लीज आप लोग इसको पूरा देखना, अदरवाइज मेरी मेहनत खराब हो जाएगी, ठीक है। प्रायः इन दबाव, देखो यहां से हम देखते हैं, प्रायः इन दबाव कारकों के परिणाम स्वरूप अनेकानेक दबाव प्रतिक्रियाएं जो शरीर क्रियात्मक, व्यवहारात्मक, संवेगात्मक और संज्ञात्मक, जो कि चित्र में आपको यहां पर मिल रही है, आपने आ, हमने आगे मतलब आगे भी हम देखेंगे अच्छे से आ, हो सकती हैं, राइट। तो ये कह रहे हैं कि ये जो दबाव के कारक है बेसिकली ये आपके इनके परिणाम स्वरूप अनेकानेक हो सकते हैं, या आपके शरीर क्रियात्मक हो सकते हैं, व्यवहारात्मक हो सकते हैं, संवेगात्मक हो सकते हैं, जिसको बेसिकली मैंने यहाँ मेंशन किया उसको। ये चित्र तो मैं आपको हाइपोथैलेमस के बारे में स्ट्रेस रिस्पॉन्स सिस्टम को समझाने के लिए मैंने लिया है। तो ये इतने प्रकार की हो सकती है जिसको हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। शरीर क्रियात्मक स्तर पर दबाव संबंधी व्यवहार में भाव प्रबोधन एक अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। फिर थोड़ा ध्यान से आप यहाँ फोकस कीजिए, कह रहे हैं शरीर क्रियात्मक, राइट, जो आपके शारीरिक क्रिया के अंदर जब दबाव आपके अंदर होता है तो एक अलग से भाव प्रबोधन, एक अलग से भाव आपके अंदर उत्पन्न होता है और यह अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ध्यान समझिए कैसे काम करता है। आप यहाँ पर पिक्चर में देख रहे हैं हाइपोथैलेमस, राइट, आपके दिमाग का एक हिस्सा होता है ये हाइपोथैलेमस। आ, ये बेसिकली दो पथों के माध्यम से क्रिया प्रारंभ करता है। कह रहे हैं हाइपोथैलेमस जो है आपके दिमाग का जो भीतरी हिस्सा है, बेसिकली ये दो प्रकार से आपका ये कार्य आ, आपका करता है। तो इसमें दो चीजें हैं, देखो ये तो आपका हाइपोथैलेमस हो गया और इसी से नीचे जुड़ी एक कड़ी है, ये है, इसे हम पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं, इसे मास्टर ग्लैंड के नाम से जाना जाता है, आपने साइंस में पढ़ा होगा। और आपको बता दो जिसको नहीं पता हाइपोथैलेमस कहाँ होता है, तो जैसे हमारी आंख यहाँ पर है, नाक यहाँ पर, मुंह यहाँ पर, तो अगर अपने दिमाग के मतलब इस तरह से जो भौहें होती है ना, बिल्कुल इसके बीचों बीच यहाँ से अगर हम एक पॉइंट लें और इसको आ, इसको इसी डायरेक्शन में अगर हम पीछे, मतलब दिमाग के इसी सीधा इसी सीधे पे दिमाग के पीछे अगर जाएं तो अपने को जो पॉइंट मिलता है उसी को, उसी को हम कहते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड, और उसका कनेक्शन होता है हाइपोथैलेमस से, ठीक है। तो ये जो आपके होते हैं मास्टर ग्लैंड होते हैं, सारे हार्मोन्स का सिक्रेशन और बैलेंसिंग यहीं से होता है, ठीक है। तो अब इसी के अंदर ये क्या समझाना चाह रहे हैं, कह रहा है जिसका जो प्राथमिक पद होता है ना हाइपोथैलेमस से जो बेसिकली दो पथ के माध्यम से जो क्रिया होती है, इसका जो प्राथमिक पद है उसके अंदर क्या भाई समझा रहे हैं कि अंतर्गत स्वायत्त तंत्रिका तंत्र सम्मिलित है, राइट। तो स्वायत्त तंत्रिका तंत्र करती क्या है, देखो यहाँ पर आपको एक ग्लैंड मिल रहा है जो कि आपका किडनी है, है ना। तो किडनी बेसिकली जिसे हम अधिवृक्क कहते हैं, तो किडनी के ऊपर बेसिकली आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एड्रेनल ग्लैंड है ये पर, राइट। तो ये कह रहे हैं अधिवृक्क एड्रेनल ग्रंथि रुधिर में बड़ी मात्रा में आ, इसे हम कहेंगे कैटोलाइमाइंस, राइट, जिसे हम इंग्लिश में कहेंगे एपिनफेरिन और नॉर एपिनफेरिन। तो ये दो प्रकार के आपके हार्मोन्स को सिक्रेट करता है। ये कहाँ सिक्रेट होते हैं, एड्रेनल ग्लैंड से। ध्यान समझिए, फर्स्ट स्टेज में होता क्या है, हाइपोथैलेमस से एक आपका विशेष प्रकार का हार्मोन सिक्रेट होता है और उसका नाम है एपिनफेरिन और नॉर नॉर एपिनफेरिन, ठीक है, जिसे हम कहेंगे कंबाइंड नेम में कैटेकोलामाइंस, राइट। ये जो है बेसिकली सिक्रेट कर देता है, छोड़ देता है, और इससे होता क्या है, इसी के परिणाम स्वरूप क्या होता है कि शरीर क्रियात्मक परिवर्तन होते हैं। जैसे मान लेते हैं कि आपके सामने कोई डॉगी आ गया है ना, या कोई एक आ, सांप आ गया, कोई नाग आ गया, ठीक है, तो आपके बॉडी के अंदर एक अलग सा एक ब्लड का सर्कुलेशन होगा, एक अलग से फाइट और फ्लाइट की भावना आएगी, तो बहुत तेजी से भागोगे आप या उससे निपटने के लिए, उससे लड़ने के लिए तत्पर हो जाओगे, है ना। जो संघर्ष या पलायन, इसे इंग्लिश में कहेंगे फाइट और फ्लाइट, मतलब या तो लड़ना या तो भाग जाना, संघर्ष या पलायन जैसी अनुक्रिया में परिलक्षित होते हैं। तो ये तो फर्स्ट स्टेज होता है। ये कब होता है स्टूडेंट? जब आपके सामने कोई समस्या आती है उस टाइम बेसिकली आपके हाइपोथैलेमस से एक आपका अलग तरह से हार्मोन सिक्रेट होता है जो हमारे ब्लड के अंदर बेसिकली जाता है, और इससे हम एक ऐसे स्टेज में आते हैं जिससे हम या तो फाइट करें या तो फ्लाइट करें, ऐसे अवस्था में पहुँचते हैं। अच्छा, ये तो हो गया फर्स्ट वाला। द्वितीय पथ में क्या होता है, इसके अंतर्गत पीयूष, पीयूष ग्रंथि, जिसे हम पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं, में सम्मिलित है। मतलब दूसरा जो पथ है वो इससे रिलेट करता है, जिसके अंदर एक कार्टिसोल नाम का एक आपका दूसरा आपका हार्मोन है का स्राव करती है, जो ऊर्जा प्रदान करती है, जो क्या होगा, हमें और अधिक मात्रा में ऊर्जा प्रदान करेगी और दबाव के प्रति जो संवेगात्मक प्रतिक्रिया होती है और जो दबाव उससे जो उत्पन्न हुआ है, राइट, जो भी दबाव हमारे शरीर में उस, उस शारीरिक क्रियाओं में जो दबाव उत्पन्न हुआ है उससे लड़ने के लिए संवेगात्मक जो प्रतिक्रिया हुई है या उनमें नकारात्मक संवेग जैसे भय या दुश्चिंता या उलझन, क्रोध, अवसाद या इस प्रकार की जो चीजें हुई है, है ना, उसको हैंडल करने के लिए सम्मिलित होता है। कह रहा है यहाँ तक कि नकार भी सम्मिलित है, मतलब मना हम करना चाहते हैं तो वो भी उसके अंदर चीजें सम्मिलित होती हैं। तो यहाँ पर बेसिकली देखो आपने इस स्लाइड में क्या देखा, इंपॉर्टेंट आपका यहाँ पर ये है कि आपके सामने जब कोई समस्या अचानक से आती है तो आपके दिमाग का ये हिस्सा हाइपोथैलेमस ये क्या करता है, ये सिक्रेट कर देता है आपके इस, ये आपको एक किडनी के ऊपर आपको देखो ये वाली ग्लैंड मिल रही है, इसे हम एड्रेनल ग्लैंड कहते हैं। इसके अंदर से आपका एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन दो आपके हार्मोन्स निकलते हैं जो ब्लड के अंदर सीधे जाते हैं, और ब्लड के अंदर जाने के बाद ये करते क्या हैं, ये आपको फाइट एंड फ्लाइट की अवस्था में लेके आते हैं, या तो भागोगे, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाएगा तेजी से। अच्छा, उसके बाद क्या उससे, उससे होगा क्या, द्वितीय की स्थिति में ये कह रहे हैं कि ऐसी अवस्था हम लोग भय में हो जाते हैं, दुश्चिंता, परेशानी, टेंशन, ये सारी चीजें आती है, या क्रोध, बहुत चीजें, गुस्सा जो आता है, वो सब चीजें कहाँ से बैलेंस होता है, वो होता है पिट्यूटरी ग्लैंड से। तो इसकी वजह से हम इस तरह से महसूस करते हैं, राइट स्टूडेंट्स। तो दबाव मूल्यांकन में बेसिकली मैंने आपको बताया प्रीवियस स्लाइड में कि ये शरीर क्रियात्मक अनुक्रिया हो सकती है, व्यवहार आत्मक अनुक्रिया हो सकती है, मतलब या आपके शरीर के अंदर जो अनुक्रिया है वो या तो वो हमें दिख जाएगा, या आपके व्यवहार के अंदर परिवर्तन दिखाई दिखाई देगा, या संवेगात्मक है ना, आपका जो आवेग है वो बदल जाएगा, या संज्ञात्मक आपकी बौद्धिक स्तर सोचने समझने का जो तरीका है वो थोड़ा सा हमें चेंज दिखाई देगा। तो ये हमें चीजें यहाँ पर क्लियर करती हैं, राइट स्टूडेंट्स। सो बस एक स्लाइड और है, तो एक दो स्लाइड और उसके बाद हम क्लास को एंड कर देंगे। वीडियो काफी बड़ी हुई है, सो जस्ट सेकंड स्टूडेंट्स मैं इसको कवर कर लूं as soon as possible. So next आप देखेंगे यहाँ पर व्यवहारात्मक अनुक्रियाएं जो आपका नेक्स्ट है तो दबावपूर्ण घटना के प्रकृति के आधार पर लगभग असंख्य ही है। अगर देखा जाए जो आपके व्यवहार वाली घटना है उसके अंदर बहुत प्रकार की घटना आती है। ऐसे दबाव कारक का ये मुकाबला या संघर्ष या खतरनाक तरह से चीजें जब होती है तो या तो उस घटना को हम लड़े या तो भाग जाएं, ये चीज तो मैंने आपको पहले बताई। तो वही ये कह रहे हैं कि व्यवहारात्मक अनुक्रियाओं की दो सामान्य श्रेणियां हैं। संज्ञात्मक अनुक्रिया के अंतर्गत कोई घटना कितना नुकसान पहुंचा सकती है या कितनी खतरनाक है, उसे कैसे नियंत्रित किया जा सके, है ना, इससे संबंधित विश्वास आते हैं, राइट। तो जो भी समस्या है उस समस्या को देख करके हम ये चीज को समझने की कोशिश करते हैं, वो घटना हमें कितना नुकसान पहुंचाती है या उस घटना से हम कैसे निपटे, ये सारी चीजें हमें समझ में आती है, उसके प्रति हमें विश्वास होता है। इनके अंतर्गत ऐसी अनुक्रियाएं जैसे कि ध्यान केंद्रित न कर पाना, राइट, या जो है अंतर्वेधी पुनरावृत्ति या दूषित विचार आते हैं, मतलब गाली गलौज की चीजें, इस तरह से आपके अंदर गंदी गंदी चीजें या दूषित विचार कहने का मतलब आते हैं। तो जैसा कि चित्र 3.2 में हमने देखा कि दर्शाया गया है कि व्यक्ति जिस दबाव, राइट, का अनुभव करता है वे तीव्रता, इंटेंसिटी, मतलब कम बनाम अधिक तीव्रता, मतलब या तो हाई या तो ज्यादा, इस तरह से तीव्रता उसकी होती है, राइट। जैसा दबाव आप महसूस करेंगे उसकी तीव्रता होगी, या तो ज्यादा होगी या तो कम होगी, उसकी अवधि उसी हिसाब से होगी, है ना, थोड़े देर समय तक ले, के लिए होगी या ज्यादा समय तक लिए होगी, राइट। जटिलता होगी, वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स। अब से मान लेते हैं आपके सामने डॉगी आ गया और आपने पहली बार उससे आप बहुत डरते हैं उससे, तो आपके अंदर वो एक लंबे समय तक हो सकता है डर बैठ जाए, या अगर आपने उससे डट के मुकाबला कर लिया तो आप दोबारा से आपका डर खत्म भी हो सकता है। तो इस तरह से, और भविष्य में उसको किस तरह से उससे निपटा जाए इसका भी हम प्रेडिक्शन कर सकते हैं, राइट स्टूडेंट्स। सो नेक्स्ट आपका आता है दबाव निर्भर करता है, राइट। तो ये भी हेडिंग आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि दबाव देखो किन बातों पे निर्भर करता है, मतलब किस तरह से हम अपने स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं। प्रायः वे दबाव जो अधिक तीव्र, दीर्घकालिक या पुराने, जटिल और अप्रत्याशित होते हैं, मतलब ऐसे दबाव जो तीव्र होते हैं, दीर्घकालिक होते हैं, पुराने होते हैं और जो है अप्रत्याशित होते हैं, अचानक आ जाते हैं, वे अधिक नकारात्मक होते हैं और बहुत परेशान करने वाले होते हैं, परिणाम उत्पन्न करते हैं, बजाय उनके जो कम तीव्र या अकाल्पिक, राइट, या अल्प अल्पकालिक, मतलब थोड़े समय के लिए कम जटिल या ज्यादा जटिल नहीं होना। जैसे आपका एग्जाम आ गया, ये कम जटिल है, राइट, तो एग्जाम आया और ये थोड़े समय के लिए आपके पास स्ट्रेस है, उसके बाद एग्जाम दिया आपने, आपने मेहनत थोड़ी की तो आपका स्ट्रेस खत्म हो जाएगा। प्रत्याशित होते हैं, किसी व्यक्ति द्वारा दबाव का अनुभव करना उसके शरीर क्रियात्मक बल पर भी निर्भर करता है। तो ये बात मैंने आपको पहले बताई थी, अगर कोई व्यक्ति मजबूत है, सॉलिड है, तो अगर इसके अंदर दबाव आता भी है तो वो डिपेंड करता है कि इसका सेहत, इसका स्वास्थ्य, इसका मानसिक स्तर, इसका शारीरिक गठन, तो वो चीज उसको बैलेंस कर ले जाएगा, राइट। अगर उसका अच्छे स्वास्थ्य या बलिक बलिष्ठ शारीरिक गठन वाला है तो दबाव के समक्ष अधिक असुरक्षित होगा, राइट। कहने का मतलब ये है जो व्यक्ति अच्छा स्वास्थ्य नहीं रखेगा, है ना, या जिसका स्वास्थ्य अच्छा नहीं होगा या कम बलिष्ठ है, तो उसके लिए जो है क्या होगा, वो कम रखेगा। क्या रखेगा, उस दबाव को हैंडल करने की जो शक्ति है उसके अंदर कम होगी, राइट। कुछ मनोवैज्ञानिक विशेषता जैसे कि मानसिक स्वास्थ्य, स्वभाव तथा स्व संप्रत्यय, मतलब खुद को लेके आप कैसा महसूस करते हैं, भी दबाव के अनुभव के लिए प्रासंगिक है, राइट। तो कुछ मनोवैज्ञानिक ऐसी विशेषता है कि आपका मानसिक स्वास्थ्य कैसा है, स्वभाव या स्व स्व संप्रत्यय मतलब खुद को लेके आपकी समझ, ये भी बैलेंस करते हैं आपके दबाव को, उसको भी बैलेंस करने का तरीका हमें यहाँ से मिलता है। ठीक है स्टूडेंट्स, सो I hope मेरी बात आप समझ पा रहे हैं। और कई बार ऐसा होता है कि हम जिस सांस्कृतिक संदर्भ में अगर इसको देखें, हम जीवन यापन करते हैं, वो भी चीज हमें हमें निश्चित रूप से क्या करती है, उस सर्टेन समस्या से, उस स्ट्रेस से, उस दबाव से हमें लड़ने के लिए हमें क्या करती है, मजबूत बनाती है। अंततः दबाव के अनुभव किसी व्यक्ति के पास उपलब्ध संसाधन जो भी है, चाहे वो धन है, सामाजिक कौशल है, समाज सामना करने की शैली है, अवलंबन का नेटवर्क इत्यादि इत्यादि, ये सारे कारक निर्धारित करते हैं कि विशिष्ट दबाव पूर्ण परिस्थितियों का मूल्यांकन कैसे होगा। राइट स्टूडेंट, सो ये लास्ट की आपकी स्लाइड रही, दबाव के संकेत और लक्षण। ठीक है, तो दबाव के संकेत, हर व्यक्ति की दबाव के प्रति अनुक्रिया उसके व्यक्तित्व, पालन पोषण और जीवन के अनुभव पर आधारित भिन्न भिन्न होती है। तो ये भी ध्यान रखना, हर व्यक्ति का जो दबाव को हैंडल करने का तरीका होता है वो इस बात पे भी डिपेंड करता है कि उसका पालन पोषण कैसे हुआ है, वो कैसी परिस्थिति से निकला है, है ना, वो कैसे परिवेश से आया है, और वो भिन्न भिन्न प्रकार का होता है। ठीक है, राइट। प्रत्येक, जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं जैसे आपने देखा होगा जो जंगली टाइप के लोग होते हैं, है ना, जैसे आदिवासी टाइप के लोग, अब उनको कुत्तों से थोड़ी डर लगेगा यार, उनको डॉगी से थोड़ी डर लगेगा, वो तो डॉगी को खा जाएंगे, है ना, तो उनके लिए वो दबाव नहीं है, बिल्कुल नहीं है, because उनका पोषण उसी तरह से हुआ है, राइट स्टूडेंट्स। सो प्रत्येक व्यक्ति के दबाव अनुक्रियाओं के अलग अलग प्रतिरूप होते हैं। कोई भी लक्षण दबाव के प्रबलता को ज्ञापित कर सकता है, इसका यदि निवारण न किया जाए तो उसके गंभीर परिणाम हो सकते हैं। अगर उसका निवारण नहीं करें उसके गंभीर हम परिणाम देख सकते हैं स्टूडेंट्स। सो आज की क्लास में हमने स्टूडेंट देखा है क्लास ट्वेल्थ की psychology Hindi medium chapter three का जो है वीडियो, जो कि नोट्स के मोड के लिए बेसिकली मैंने प्रिपेयर किया है आप सबके लिए। और एक वीडियो को बनाने में स्टूडेंट्स एट आवर का टाइम लगा, मैं आपको बता दूं काफी मेहनत होती है वीडियो बनाने में। सो आपसे बड़ी रिक्वेस्ट है मेरी, ठीक है, कि इन वीडियोस को आप प्लीज टू प्लीज शेयर किया करो अपने फ्रेंडों में स्टूडेंट्स। मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, हम्बल रिक्वेस्ट, because मेरी मेहनत का जो, uh, जो रिजल्ट है, जो अल्टीमेट मेरा जो गोल है, वो गोल तब तक अचीव नहीं होगा जब तक मैक्सिमम लोग वीडियोस को देखेंगे नहीं, उससे ज्यादा लाभान्वित नहीं होंगे, उससे ज्यादा बेनिफिटेड नहीं होंगे। राइट स्टूडेंट्स, सो होपफुली आप मेरी बात समझ रहे हो। सो आज क्लास यहीं स्टॉप करते हैं। Till then you have to take care of yourself. Thank you so much and have a great day. That's all.